दुनिया भर में पिछले करीब डेढ़ साल से कोरोना वायरस का कहर देखा जा रहा है, लेकिन इस वायरस के साथ सबसे नज़दीक से लड़ने वाले डॉक्टरों पर भी इसका बड़ा असर पड़ा है। भारत में अब तक कोरोना से करीब 1000 डॉक्टरों की मौत हो चुकी है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के मुताबिक कोरोना की दूसरी लहर में अब तक 244 डॉक्टरों की मौत हो चुकी है। मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से ये भी बताया गया है कि बीते रविवार 16 मई को एक ही दिन में कुल 50 डॉक्टरों की देश भर में कोरोना से मौत हुई। डॉक्टरों के संक्रमण और इससे उनकी मौत का सबसे बड़ा आंकड़ा बिहार से है, जहां उनहत्तर डॉक्टरों की जान गई है। इसके बाद उत्तर प्रदेश 34 और दिल्ली में 27 डॉक्टरों की मौत हुई है। बताया गया है कि इन सभी डॉक्टरों में से सिर्फ तीन फीसदी को ही वैक्सीन की दोनों डोज लगी थी। बता दें कि भारत में जनवरी से हेल्थ केयर वर्कर्स का वैक्सीनेशन शुरू हो चुका है, लेकिन मई तक सिर्फ छियासठ फीसदी हेल्थ केयर वर्कर्स को दूसरी डोज लगी है। आईएमए का कहना है कि वो लगातार कोशिश कर रहा है कि डॉक्टर और तमाम हेल्थ केयर वर्कर्स वैक्सीन ले लें। कुछ महीने पहले केंद्र सरकार ने खुद इस बात की चिंता जताई थी कि कई डॉक्टर वैक्सीन नहीं ले रहे हैं। सरकार ने तब डॉक्टरों से अपील करते हुए कहा था कि वैक्सीनेशन करवा लें और दूसरों को भी वैक्सीन लगाने की सलाह दें। आईएमए के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर जयेश लेले ने बताया है कि वो लोग इस बात की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि सभी डॉक्टर वैक्सीन लें। साथ ही डॉक्टरों में कोरोना संक्रमण का घातक होना उनका ज़्यादा काम करना भी है। कभी-कभी तो डॉक्टर बिना आराम किए 48 घंटों तक काम करते हैं, जिससे वायरल लोड बढ़ता है और संक्रमण उनके लिए जानलेवा हो जाता है। सरकार को हेल्थ केयर वर्कर्स की संख्या बढ़ाने पर जोर देना चाहिए।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।